जाएगी और बारी बहुंबास से जाएगी और जैपर की तो पांच लाग से ज़्यादा लीड लेगी सोचा तो नहीं था पर चाहते थे कि हमारे मुख्य मंत्री हमारे विदाइक साव ही बने और वो ही हुआ मैं सिर्फ भजनलाल जी के साथ में घड़ी थी सुरू से जो वूमेंज को राइट्स नहीं मिले वूमेंज को सेफटी नहीं मिली वो इस सरकार बीजेपी पर पूरा भरोस है कि वो ये सब को हम बहुत अच्छे से करेंगे बहुत खुशूं की सरकले जो हमने ती मैनत करी किसी को भी विश्वास नहीं था कि इनको एक विधाय की सीट पर चुनाव लड़ेंगे कॉंग्रेस सरकार में जितने भी मिस हापनिंग्स होई हैं वो सिर्फ आम जूटे अस्वाशन देती हैं यह कॉंग्रेस ने कभी भी महिलाओं के प्रती कुछ भी सोचा नहीं ने मरजी भूत बहुत जादा इस चीज़ की खूशी है जो लोकतंतर में देशाजादी के समय लोकतंतबार्टिय लोकतंतर ब्बहुत चरथार्त हो रहा है राजस्तान में रामराज या जागया है बहुत अच्छे यादम है नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है हमारे चैनल पर तो राजसान में भी वही हुआ जो चतिसगड में हुआ जो मद्यपरदेश में हुआ एक ऐसा नाम जिसकी ना तो चर्चा थी ना ही दूर दूर तक किसी ने सोचा था कि एसा मुखे मंत्री आएगा जिसका नाम ही नहीं है चर्चाओं में और यह आंकलन लगा जाने लगा था तब से जब से मद्यपरदेश में डॉक्टर मोहन याद़व को जो है मुखे मंत्री की कमान दी गई और तब से वो जो दस्बारा नाम चर्चा में थे राजस्थान के वो दस्बारा नाम पीछे हड़े और जो बाकी 115 कुल विधाक चुन करके आए थे उन में से एक एक को देखा जाने लगा कि संगठन का काम किसने सबसे आदक किया है और एक और महतपून बात यहां पर नोट क करने वाली तीनो राज्यों में जो पैटरन देखने को मिला 60 साल से कम उमर मुख्यमंत्रियों की उसके अलावा जो बचपन से ही समाजी कारेों में रहे जिनोंने संगठन का काम किया जिनोंने संगठन को पूरे परदेश में आगे ले जाने का काम किया उनको यह जिमेदार बनते हैं और विधायक पहली बार विधायक बनने के तुरंट बार जो है मुख्यमंत्री जो है यहाँ पर बन जाते हैं इस समय जो उनका निवास थान है वही पर मैं मौझूद हूँ उसी सोसाइटी में इस समय मैं मौझूद हूँ जो कल तक एक आम सोसाइटी थी लोगों के अगर बात किया विधायक भी जो है वो यहां पहुंच रहा है आप देख सकते हैं आप जो है सिक्यरिटी फोर्सिस के जवान जो है वो भी मेरे वीडियो जनलिस्ट आपको दिखाएंगे सिक्यरिटी फोर्सिस के जवान जो है वो अब आपको यहां पर नजर आएंगे क्योंक तक 199 विधायकों में से एक आज उन सब का प्रमुख बन चुक है चीम मिनिस्टर बन चुक है सबसे बात करेंगे सबसे पहले महिलाओं से बात करेंगे क्योंकि राजसान में जो इस बार चुनाव था कही न कहीं उसमें एक एहम मुद्दा महिला सुरक्षा था महिलाओं के क्यों के रहने वाले हैं जब वोड डालने जा रहे ते सोचा था एक विधायक को चुन करके बेज रहे 갖고 उन सोचा तो नहीं था मुखे मंत्री हमारे विदायक साअ बहुन है और वही हुए मनके 1099 गटी लेकिन कहीना कहीन एक इंट्यूशन कम होगा कि पहली बार तो चुन करके जा रहे हैं कि मंत्री पत्मिल जाए ये भी गनीमत रही यह भी कहीना कहीन दिंवांग में छुन लेकिन चलो जो हमने चाहा वो हमार को मिला है आपका नाम है मेरे राम रजनी जादो ने और मैं दिदी की ठोटी सिस्टर हूं अच्छा दोनों बहने आई आर सा लिपरेट बिल्कुल बिल्कुल यह मेरी धरम की भाएन है और मैं सिर्फ भजनलाल जी के साथ में घड़ी थी उसके बाद में यह सब जो राजिस्टान में हम लोग सुरक्षित नहीं थे हम राजबुतों की लेडिस नीकल नहीं सकते मैं कोई भी नेज सुरक्षित नहीं थी कैसी भी लेड्य सुरक्षित नहीं झ 250 नहीं नहीं काण्ट हो रहे थे हैं यहांप Amauc फ्हें यहां जो वुमेंस को राइट्स नहीं मिले, वुमेंस को सेफिटी नहीं मिली, वो इस सरकार बीजेपी पर पूरा भरोसा है, कि वह यह सब को हम बहुत अच्छे से करेंगे। और जो स्टूडेंट्स के साथ पेपर लीक हो रहा है जो उनकी केरियर खराब हो रहे हैं वो ये काम सरकार बहुत अच्छे तरीके से करेगी इसलिए हमने बीजेपी कमल को जिता है आपका ग्यानाम जी मेरा नम ललीता दियाल है और मैं बहुत बहुत खुश हूँ कि सरके लिए जो हमने इतनी मैनत करी और मैं आंसरोर मंडल से महामंत्री हूं और मैं चाहती हूं कि जो जितने भी अभी क्राइम्स हुए क्योंकि लेडीज को बिल्कुल भी सिक्योर्टी नही है वह क्या बोलते हैं हम लोग किती त्यारी करते हैं उसके लग जाता है तो पेपर लिखना और हमें अपना जॉब मिले थैंक यह और भी लोगों से अब यहां बात करेंगे चर्चा करेंगे हाँ पर सी जी क्या नाम है मेरा विनोज बारिया है मैं सांगानेर से हुँं साइटी हो गए वह यहां पर क्या आपकी प्रतिक्रिया है देखिए मैं हूँ प्रिया ग्यानानी महिला मूर्चा मांसुर मंडल अद्यक्षि जब भाई साब भरतपूर से पहली बार ही अपना चुनाव के लिए आये थे उनका हमने जनम दिन मनाया था तो किसी को भी विश आप देखी रहे हैं कि आप हमारे सांगानेर का जो उदार होगा वो तो नाम तो कुछ और चल रहे थे चर्चा हैं कुछ और नाम की देखो यह पहली बार भी दैक्शन करें बिलकुल यह राज की बात है यह अपने जो प्रधान मंत्री जी हैं वो हमेशा जिनको भी उन्हो मंत्री के पतपिर है उनको सब पता है कि कौन वरकर है कौन काम करने वाला है कौन नहीं है वो उनको अंदर से सब पता था तो इसी वज़े से वो आज इस सीट पर है मेरा नम पुनीता शर्मा है मैं शिक्षा प्रकोष जैपुर जिला उपाध्यक्षू तो सबसे पहले यही मैं आपसे जानना चाह रहा हूं जो महिलाओं ने बढ़चड कर वोट दिया इस बार बीजेपी को एक भरोसा जताया है कि जो पिछली सरकार में होता था इस बार व जो जीत हुई है वो महिलाओं का इस बार बर्चर के इस लिए था क्योंकि आपने देखा होगा कि कॉंग्रेस सरकार के अंदर कितने मिस हापनिंग्स हो यह वो सिर्फ जूटे अस्वाशन देती है कॉंग्रेस ने कभी भी महिलाओं के प्रती कुछ भी सोचा नहीं और यह बजनलाल जी बने हैं जमीनी कारे करता हैं परदेश महामंत्री भी है और सांगानेर हमारे सांगानेर के विधायक भी है और हमारे को इतनी अच्छी खुशी है कि अब इनको सीम का पत दिया गया है और मुझे पूरा विश्वास है कि महिलाओं के लिए ठोस कानून जरूर नि आप रहने वाल जैसे मैंने आपसे पूछा कि बहुत महोल बनाया गया बाहरी व्यक्ति बाहरी व्यक्ति को बीजेपी ने टिकट दिया अब बाहरी व्यक्ति कहा जाए यां कुछ और कहा जाए विधायक तो बनगे मुख्यमंत्री भी बनगे क्या कहें गया बिलकुल बने क कि उसके लिए बहुत बहुत दन्यवाद करें घृट कि इसलिए बहुत बहुत दन्यवाद आपको आपका क्या नाम है नाम देव यह मैं बजनलाल जी का पडोसी उसी सुसाइटी में रहते हैं आप कौन सब लैड़ाइब का मेरा भी 107 है फ्रस्ट फ्लोर पे यहीं पर है और बहुत ही मतलब एक अच्छे इंसान और ग्राउंड टू अर्थ इंसान उनको आप कह सकते हो और भारी का जैसे आप सवाल कर रहे थे कि वह भारी मतलब लोग बोल रहे थे कि मतलब विदान सवा में भारी हैं तो वह दल मावल बना रहे हैं नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है तो मिठे बहुत बंढ़ेंगें अब द सब्सक्राइए का है आप मुखे मंत्री के पड़ोसी हो गया है तो वो क्या अंदर से भावना आ रही बहुत बहुत जादा इस चीज की खुशी है और जैसे वो रोज हमें मतलब मिला करते थे मतलब शाम को वॉक करते हुए ठीक है और मतलब हमको लगता भी था कहीना कि उनको देख कर कि वो एक दिन मतलब क्योंकि एक औरा जो है ना उनका सबसे बड़ा लोगतंत्र है वह चट्था जो चट्था लोगतंत्र में देशाजादी के समय लोगतंत्र भारतिया लोगतंत्र जो सबसे बड़ा लोगतंत्र है वह चर्थार्त हो रहा है कि एक छोटा कारकरता गाओं के लेविल से उठकर के और एक उच्छे मुखमंत्री जो राष्थान का प्रदेश का एक बड़ा पद होता है उसमें पहली बार ऐसा देखने को मिला है कि छोटे कारकरता से फिर वह जिलाद्यक्स बने उसके बाद चार बार महमंत्री रहे प्रदेश में चार अध्यक्स चेंज हो गए लेकिन उनकी कारक कुसलता को देखते हुए यह जो मुदी जी ने जो निड़ने लिया है यह बहुत ही सरहानी है निड़ने है और एक महिंती कुसल कारकरता है आप आएंगे भजनलाल जी मुख्यमंत्री के नाते पूरे प्रदेश की बागड़ बहुत अच्छे आदमी राम राज राइस्तान में राम राज जा गया मैं सबसे पहले तो आदर्ने प्रदान मंत्री मोदी साब को बहुत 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 बदाई देता हूं कि हमारे राजस्तान के लिए इतना कर्म्ट限र करता उन्होंने दिया और संटन केूल के लिए मैं तो सबसरे में बड़ी बात करने कि हम हिंदु हैं तो हिंदुत के लिए बहुत बड़ा काम भी तक हमारा राज़स्तान बहुत पिखरा था हिंदू के मामले में और हिंदुऊंको नहीं दिया जा précéd लेकिन अब एक ऐसा मुख्यमंत्र हमें मिला है जिसके लिए मैं कुछ कह नहीं सकता और बस यह है कि वो हमारे लिए इतना अच्छा काम करेंगे देश की जनता के लिए बहुत बड़ा काम करेंगे तो धन्यवाल जो यहां पर महोल है यहां पर केवल जो सोसाइटी के लोग थ लेकिन आज आप देख सकते हैं यहां पर जमावड़ा पूरे राजस्तान से लोग जो है वो दिरे-दिरे यहां पर पहुंच रहे हैं और यहां पर आकर के जो है वो बदाईयों का सिलसिला लगातार जारी है क्योंकि वो किसी ने भी नहीं सोचा था वो वीडियो भी बहु वोट देने जा रहे हो एक विधाय को वोट देने जा रहे हो यहां फिर एक मुख्यमंत्री को वोट देने जा रहे हो बहराला भी यहां पर यह जो यहां पर माहोल है वो भी चलते रहेगा आने वाले कुछ दिनों के लिए और कहीं ना कहीं अगर दूसरी तरफ देखा जो है उनके लिए वो लोगसबाद चुनाव जो भी लोकसर चुनाव रहाय पांच महीने बाद उसमें 25 सीटे जो है उसकी बड़ी जिम्मेदारी उन पर होगी लेकिन यहां से संगानेर की अगर बार तो देखिए यहां यहां पर यहां पर माहोल अभी आप देख सकते हैं वो लोगों में खुशी है और आने वाली यहां पर यहां पर रुक नहीं रहे हैं आने वाले लोगसवा चुनाव के लिए यहां पर तयार है देख सकते हैं आरे बास ही हाँ राजिस्थान का एकिलाल पजनलाल राजिस्थान का ये कि लाल ऐसंतर से आया हूँ मेरा नाम महेंदर सिंग गुजर है और पूरे राजस्तान के युवाओं की जीत है पूरे राजस्तान के आम कारेकरता की जीत है पार्टे ने एक मजपूत और इमानदार कारेकरता को से बनाए तो सब युवाओं के दिलों में जोस आगया भाई अब नेतागरियां खतम होगे जो सब में जोश यहां पर है और यहां से कॉंक्लूड करेंगे और अभी जो है बदाई का सिलसिला यहां पर चलता रहेगा और कहीं न कहीं अगर बात कि जाए तो साइगानेर की इस समय जो जंता है वह यहां पर खुष आपको नजर आएगी कि केवल एक विधायक नहीं, एक मुख्यमंत्री को चुन करके उन्होंने आसे बेजा है